पंजाबी सिंगर सिद्दु मुसेवाला की हत्या को 399 दिन पूरे हो जाने पर पिता बलकोर सी सिद्दु ने पुलिस और सरकार की कारिप प्रणाली पर सवाल उठाए है उन्होंने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर लिखा है कि इतने दिन गुजर गए हैं लेकिन अभी तक उसे इंसाफ नहीं मिला उन्होंने लॉरेंस को कोट में पेश न की जाने पर भी सवाल उठाए हैं बलकोर सी सिद्दु ने कहा कि गैंक्स्टर लॉरेंस को किसी अन्य मामले में फिसिकली से अदालत में क्यों पेश किया जा सकता है लेकिन सिद्दु के मामले में वी सी के मात्यम से भी अदालत में पेश क्यों नहीं किया जा सकता लॉरेंस के पास यसी कौन सी चापी है जिसकी वज़ा से उस पर आरप तक तरह नहीं किया जा रहे हैं बलकौ सी ने पंजाब सरकार और पुलिस पर सवाल लॉरेंस की मोगा की एक अदालत में पेशी के बाद उठाए मोगा में नशा तसकरी, इरादा कतल और हत्या सप्लाई का एक केस गंग्स्टर लॉरेंस, जग्गू, भगवान पूरिया, मोनु डागर और हर्पित सी पर दर्ज है इस केस में चारों पर चार्ज प्रेम किये गए हैं और कोट की स्प्रक्रिया के दोरादीन, गंग्स्टर लॉरेंस, मोनु डागर और हर्पित सी को फिजिकली पेश किया गया जबकि जग्गू, भगवान पूरिया को वचुली पेश किया गया इसी के साथ बने रहे राजनामा टीवी पे भन्नेवाद